उत्तपरदेश सरकार पहले ही कह चुकी है कि दकेरला इस्टोरी को हम टैस्ट्री करेंगे और मुझे परसनता है कि परदेश के लोग इसको देखें और समझें या फिल्म नहीं वास्तों में देश के अंदर जो एक समाज के विरुद साजिसें चल नहीं है उसका खुलासा है कि हिंदुस्तान के दूसरे भूभाग में किस धंक से हमारी बहनों के साथ अत्याचारा नाचार हो रहा है दुर्वेवार हो रहा है हर उस बेटी को सजग और साउधान रहना चाहिए जो इस प्रकार के जाल फैला करके और उनको फसा करके और फिर उनका किस प्रकार से सोचन किस प्रकार से उत्पीलन किस प्रकार से उनका जीवन बरबाद करने का काम करते हैं उत्त प्रदेश सरकार पहले ही कही चुकी है कि दा केरिला इस्टोरी को हम टैक्स फ्री करेंगे और मुझे परसनता है कि प्रदेश के लोग इसको देखें और समझें कि हिंदुस्तान के दूसरी भूभाग में किस धंक से हमारी बहनों के साथ अत्याचारा नाचार हो रहा है है दूर्वेभार हो रहा है और सतरकता बढ़ते हुए अपने परिवार को अपने संसकारों को अपने बच्चों को समझा ले और बहुत अच्छा निड़े हैं और हम बहुत अभिननदन करते हैं केरिला जो इस्टोरी है जिनको बनाने वालों निर्माता निर्देश को करता हूं और इस फिल्म को प्रदेश वासी तो देखेंगे पूरे देश वासी भी देखेंगे या फिल्म नहीं वास्तों में देश के अंदर जो एक समाज के विरुद्ध साजिसें चल नहीं है उसका खुलासा है और विशेश तवर से हर उस वेटी को सजग और साउधान रह से उनका जीवन बरबाद करने का काम करते हैं मैं सोयम भी मनि मुक्वंत्री जी के साथ जाना होगा साथ में जाएंगे अन्यता दा केरल इस्टोरी आज चुनाओ परचार का कारकम समाप्त होने के बाद मैं भी देखने के लिए जाऊंगा और सभी प्रदेश वासियों से अ प्तर प्रदेश में या फिल्म टैक्स फ्री रहेगी मद्व प्रदेश के आधनी मुक्वंत्री जी पहले ही घोषना कर चुके हैं और कई ऐसे राज्य हैं जो तुष्टी करण की राजनीती करते हैं जो चाहते हैं कि उन राज्यों में रहने वाले लोग सिनेमा घरों के मा नहीं देखेगा तुवा अन प्लेट फार्म पर देखेगा और देखें लोग ऐसी में अफिल करते हैं